मेरे सभी किसान भाइयों को नमस्कार, मेरा नाम है नितेश जैन और आप सबका स्वागत करता हूं मैं Anaaj के इस ऑफिशियल YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे श्रीराम कंपनी की Doku दवाई के बारे में। जी हां दोस्तों, Doku दवाई जिसको कि बहुत सारे किसान डाकू के नाम से भी बोलते हैं, लेकिन इसका असली नाम Doku है। और इस वीडियो के माध्यम से आपको इस Doku दवाई की तमाम तरह की उपयोगिता बताएंगे कि कौन-कौन सी फसल में आपको इस दवाई को उपयोग में लेना है, इसके टेक्निकल नाम के बारे में जानकारी देंगे और साथ ही साथ में दोस्तों इसकी डोज के बारे में भी बताएंगे कि कितनी मात्रा में आपको ये डोज लेनी है, कितने लीटर पानी में इसका घोल लेना है, घोल करना है और कितने एकड़ जमीन में आपको इसका स्प्रे करना चाहिए। वीडियो के मध्य में इसकी तमाम तरह की महत्वपूर्ण बातें बताएंगे दोस्तों। और वीडियो के अंत में जैसा कि हम हर बार दवाई करते समय आपको क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए उन सब के बारे में भी चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, अगर अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं कि जो ये Doku दवाई है इसका इस्तेमाल आप मुख्य रूप से धान यानी कि चावल, कपास, चाय, कॉफी, मिर्च और सभी बागवानी फसलों में कर सकते हैं। बागवानी की वो फसलें होती हैं दोस्तों जो कि अक्सर, अ, बड़े ऊंचे क्षेत्रों में लगती है, जैसे कि चाय, कॉफी या फिर अन्य तरह की मेडिसिन जो जिससे भी मेडिकल दवाइयां बनती हैं वो वाली फसलें। तो और अगर हम बात करें इसके टेक्निकल नाम की तो दोस्तों इसका टेक्निकल नाम है Hexythiazox 5.45% EC इसका टेक्निकल नाम है। और अगर हम बात करें इसके डोज की तो दोस्तों मात्र 200 ml पर एकड़ के हिसाब से आपको ये दवाई लेनी है, जो कि ये दिखाती है कि ये बहुत ही सीमित मात्रा में आपको दवाई लेनी है, लेकिन उसके बावजूद भी इसका असर आपको बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। और अब बात करते हैं महत्वपूर्ण बातों की। जी हां दोस्तों, मिर्च में जो पीले कीट लगते हैं जिससे माथाबंदी भी हो जाती है, मिर्च का हम बोलते हैं माथा बन गया वो। उसके अलावा खीरे में जेसिड्स जो लगते हैं, खीरा मतलब जो ककड़ी होती है, खीरा ककड़ी, उसमें चाय में लाल मकड़ी जो लगती है, लाल मकड़ी कीट जो लगता है उसके लिए, और लाल कीट भी जो लगता है उसके लिए, सेब में जो आपने देखा होगा एप्पल में यूरोपियन लाल मकड़ी लगती है, और भिंडी में जो एफिड्स के नियंत्रण, एफिड्स जो लगता है, इन सभी फसलों में ये जो बताए गए सभी कीट है, इनको मारने के लिए, इनको नियंत्रण में लाने के लिए, इनको खत्म करने के लिए, नष्ट करने के लिए आपको Doku दवाई का उपयोग लेना है। जी हां दोस्तों, इसका इस्तेमाल आप सिलिकॉन चिपकू के साथ करेंगे तो रिजल्ट बहुत अच्छे प्राप्त होंगे। और दाना में रस बनते समय उसे कीटों से बचाने में उपयोगी है। जी हाँ दोस्तों, जिस समय दाना बन रहा होता है, जैसे धान का फसल है या गेहूं की फसल है, जिस समय गेहूं का दाना बन रहा है या धान का दाना बन रहा है, चने का दाना बन रहा है, उस समय अगर आप इसका स्प्रे करेंगे तो जो दाना खत्म होने की शिकायत आती है, दाना खराब होने की शिकायत आती है, दाने में कीट खाने की शिकायत आती है, वो सारी शिकायतों का समाधान होगा और ये Doku दवाई आपको बहुत अच्छे परिणाम देगी। जी हाँ दोस्तों, बेहतर परिणामों के लिए अन्य kitnashak के साथ ही स्प्रे करें, ये हम मैं बार-बार कह रहा हूं, क्योंकि ये एक लिमिटेड तरह के कीटों को ही मारती है, तो आपको इसकी इफिशियंसी, इसकी वर्क पावर और बढ़ाने के लिए आपको इसके साथ में अन्य kitnashak का भी उपयोग लेना है। उससे ये होगा कि तमाम तरह के जो कीट हैं, इल्ट है, लटे हैं या फिर माइट्स भी हैं, तो वो भी सब खत्म हो जाएंगे। ये थी तमाम महत्वपूर्ण जानकारियां। आप बात कर लेते हैं ग्राफिक्स के जरिए आपको समझाने की कि ये कौन-कौन से कीटों को नियंत्रण करती है। सबसे पहले जो मैंने माइट आपको बताई, जो स्पाइडर नुमा माइट है, ये है ट्रॉपिकल रेड माइट, इसको खत्म करती है। ये भूरी मकड़ी, ये हाइलोथोरस लेजेंडरी, ये सब इंग्लिश में नाम है, लेकिन आप शक्ल देख के, चेहरे देख के पहचान जाइए कि ये इन इन तरह के जो माइट्स लगते हैं उन सब पर ये काम करती है। जो घुन जो हम बोलते हैं, वो जो घुन लगते हैं उसको भी ये मारती है, और इस तरह की मकड़ी को, इस तरह की, अ, कीड़े को भी ये, अ, माइट को भी ये खत्म करता है। तो ये ग्राफिक्स के जरिए आप समझने की कोशिश करिए कि इन तमाम तरह के कीड़ों को, इन तमाम तरह के माइट्स को ये दवाई मारती है। और अब बात कर लेते हैं सावधानियों की। या दोस्तों, कोई भी आप दवाई करें, सावधानी रखना बेहद जरूरी है, क्योंकि सावधानी हटी दुर्घटना घटी। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये अत्यंत जहरीले पदार्थ होते हैं, तो बच्चों को इन दवाइयों की पहुंच से आपको दूर रखना है। अपने शरीर को भी स्प्रे करते समय आपके शरीर पर भी ये स्प्रे नहीं लगना चाहिए, वरना आपके शरीर के लिए भी ये घातक है, हानिकारक है। इसीलिए हम कहते हैं हाथ में दस्ताने, मुंह पे मास्क हमेशा लगा होना चाहिए। और जब भी आप खेत में जाएं तो खाली पेट आपको कभी नहीं जाना चाहिए, हमेशा आपको अच्छा आहार लेके, अच्छा भोजन करके ही खेत में स्प्रे करने जाना चाहिए। उचित तापमान में ही आपको स्प्रे करना है। जितना हो सके सुबह 12 बजे से पहले, शाम को 4:30 बजे के बाद में ही आपको स्प्रे करना है। दिन के समय आपको स्प्रे करने से बचना है, क्योंकि धूप बहुत अत्यधिक होती है और अगर स्प्रे हमारे शरीर पर वापस लगता है तो हॉस्पिटलाइजेशन की भी नौबत आ जाती है, अस्पताल में भर्ती होने की भी नौबत आ जाती है। या दोस्तों, उसके साथ साथ ही आपको नैपसेक स्प्रे पंप और फ्लैट फैन नोजल का भी उपयोग करना है। इससे हमारा स्प्रे एक धार में बिछेगा और कालीन की तरह स्प्रे होगा, कोई भी जगह छूटेगी नहीं। हवा से विपरीत दिशा में कभी भी आपको स्प्रे नहीं करना है। जिस दिशा में हवा बह रही है उसी दिशा में आपको स्प्रे करना है, ताकि वो स्प्रे का अंश आपके शरीर पर भी ना लगे और न ही स्प्रे वेस्ट जाए, न ही आसपास की जो आपकी दूसरी फसलें हैं उस पर वो स्प्रे जाके लगे और कोई घातक परिणाम आपको देखने को मिले। और अंत में सबसे महत्वपूर्ण बात दोस्तों कि ये जितने भी पदार्थ होते हैं ये रासायनिक प्रक्रिया से बने होते हैं और इसमें बहुत बड़ी मात्रा में केमिकल्स होता है जो कि हमारे मनुष्य शरीर के लिए, हमारे मानव शरीर के लिए खराब है, हानिकारक है। तो इन बॉटल्स को, पैकेट्स को जब भी आप पूरा इस्तेमाल कर लें तो उसके बाद में आप इनको वहीं तोड़ मोड़ के नष्ट करके जमीन में गाड़कर चले आए, अन्य किसी भी उपयोग में आपको इनको नहीं लेना है। तो दोस्तों, ये थी तमाम तरह की सावधानियां Doku दवाई के बारे में। आने वाले वीडियो में जिस दवाई की हम आपको वीडियो बनाएंगे, जिस दवाई की हम आपको जानकारी देंगे, उस दवाई का नाम है फिप्रो। जी हाँ दोस्तों, श्रीराम कंपनी की ये फिप्रो दवाई है और ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। इसलिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहे हो, ये जानकारियां पसंद आ रही हो और अभी तक भी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो दोस्तों सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन का बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि आने वाले वीडियोस की जानकारी आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से पहुंचती रहे और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे। दोस्तों नमस्कार।